बिसमिल्ला रह्मान रहीं असलाम अलीकुम मेरा नाम मुहम्मद अवैश शफीग टेकनिकल मैनेजर टोटल इटी स्लूशन फैसलबाद पाकिस्तान आपको ब्रीफ करने जा रहा हूं अब अब इसमें आप देख रहे हैं अभी सामने यह मशीन 702 उसके बाद इसका यह सौटवेर है बंडल सौटवेर जो इसके साथ आता है इसके साथ जो है वह आप देख रहे हैं मांटिंग केट है और सीरियल कोड और रस्टू थूरी टू के साथ कम्मिन्केशन की अब जाए जेक्स है फिर इसके साथ आप इसकी वाल मांटिंग किट देख रहे हैं और यह इसकी पावर सप्लाई है इसको एलेक्रिसिटी के लिए इस मेशीन का अगर आप फ्रैट प्यू देखते हैं तो फ्रैट प्यू पे आप देखते हैं कि इसकी चारिंज की LCD है और उसके बाद आपको IR नीचे नजर आ रही है, IR के मिड में जो है वो आप कैमरा देख रहे हैं, आपकी फीस इडेंटिफिकेशन के लिए जो यूज होता है, इसके साथ इसका बियोमेट्रिक स्कैनर लगा हुआ है, बियोमेट्रिक स्कैनर के साथ इसकी बैक पे अगर आप देखते हैं तो बैक अप के लिए बैटरी की इफसेलिटी भी है, अलेक्टरिसिटी ना होने पे आप इसको बैटरी पे भी चला सकते हैं, और इसके बाद इसमें लैन पोर्ट आपको नजर आ रही होगी, उसके साथ जो है वो RS232 और सीरियल के जैक्स हैं और पावर सप्लाई के अड़ाप्टर लगाने के लिए उसकी पिनका होल है, और इसके साथ ही USB बैक अप की स्पोर्ट है, इस मशीन को क्वेस्ट ओफाल हम स्टार्ट करते हैं, इसकी बैक पे आपको ओन ओफ का जो है वो बटन भी नजर आ रहा है, आसे आपको ने इसको प्रेस किया तो मशीन अनिशल होने स्टार्ट हो गई, जैसे ये मशीन स्टार्ट होती है, इसके साथ ही ये अपने होम पेज पे आएगी, यहां कोई एक से दो सेकेंड का टाइम लेगी इनिशल होने में, जैसे ये इनिशल होती है, तो एक मेसेज कनवे करती है प्लेस ट्राइए गेंड का, अब इसके साथ आप एक साहरन की आवास सुन रहे हैं जो कि इसका अलार्यम सायन है, जब तक इसकी बेकर्ण मांटिंग साथ नहीं लगी होगी यह साहरन देता रहेगा, यह अभी अपने होम पेज पे जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, इसके आप देख रहे हैं राइट साइट पर टॉप पे मैनियो का बटन आ रहा है, और लेफ्ट साइट पे जो है वो मैनियोली आपने अगर आईडी से लोगिन करना है उसके आप्शन आ रही है, सक्रीन पे आपको जो है वो टाइम का पॉर्शन नजर आ रहा है, उसके नीचे आप F1, F2, F3, F4, F5, F6 की आप्शन देख रहे हैं, यह मशीन को मैनुली चेक इन, चेक आउट, क्लास इन, क्लास आउट, ब्रेक इन, ब्रेक आउट पर सेट करने के लिए है, इसके साथ ही जैसे ही आप मशीन के मैनियों में एंटर होते हैं, तो यहां पर आपको डिफरेंट ऑप्शन दे रहे हैं, user management की एभे है, communication की एभे है insistems की एभे है, data management की ए है upload, download के option हा रही है, keyboard की आरी है ásato test की आ रही है, calibration की आ रही है, and well or access की आ रही है तो सबस्क्राइबा option युजर management में है फस्कन आफौराई जब भी आपने को Ideal мен पर आफ है तो इसका procedure यह है कि आपको user management में जाना पड़ेगा यूजर management में जैसे ही आप enter होती हैं तो वहाँ पे आपको दो options दे रहे हैं query की और add की इसके इलावा जैसे ही आपने को user नया add करवाना है तो आप add का button प्रेश करेंगे जैसे ही आप add का button प्रेश करते हैं तो आपको वो दो डिफन डिफिरंट दे रहा है एक दे रहीब जी फिंगर प्रेंट पे यूजर एड bewाने की और एक फेस पे करवाने की कि अगर आप पास्वर्ट पे यूजय करवाना चाह रहे हैं तो आड़् के तक पास्वड पे बीकर आपक 역रवा सकते हैं कि उसके बाद आप अगर फिर्स प्रोफाल हम फिंगर्प्रिंट पर कोई भी यूजर एड करवाना चाहते हैं तो फिंगर्प्रिंट की ऑप्शन को स्लेक्ट करेंगे उसके बाद वह आपको यहां पर अपना फिंगर यह थम जो है वो स्कैन करवाने का कहेगा फिर्स आप जैसे ही इस पर अपना फिंगर्प्रिंगर्प्रिंट करवाएंगे तो यह आपके अटेंडर्स मार्क करवा देगा जैसे आप आप देख रहे हैं कि तीन दफ़ा इसने ट्राजक्शन करने के बाद उसको चेक का निशान ग्रीन में करके बता दिया कि आपकी फिंगर् करेंगे इसी तरह अगर मैं नेक्स्ट यूजर जो है वो उसको फेस पर आड़ करवाना चाहरा हूं तो सेकंड आप्शन जो है वो फेस की आरी है जैसे ही मैं फेस की आप्शन को स्लेक्ट करता हूं तो मुझे जो है वो ग्रीन बाक्स के दर्मयान में अपनी आइस लाने का जासे मेरी आइस ग्रीन बाक्स के दर्मयान आती है तो वो उनको स्कैन करना शुरू कर देता है अब यह आप ने लेका उसके वे फेस आइस की वी जो है तो तीने प्रशन लीए है और उसके बाद उसने थैंक्यू का मैसी दे दिया जाए इसको मैं सेव कराता हूँ सेव कर्वाने के बाद थर्ड जो आप्शन जैसे मैं अपसफर्ट पे बताया आपको अगर आपने पासफर्ट पे चला आट कर वाना आ है तो आप देखेंगे के जैसे हर ताइम हर दफ़ा उसने एक आठ्वा एड्राइड है कि इस दफा अगर आप मैनमेली देना चाहरे हैं तो मैनमेली दे सकते हैं यहां पे जैसे फार एक्जमपल पीछे हमने छेता की उजर आड़ करवाए हैं तो मैं जस्ट 7 करूँगा उसके बाद OK कर दूँगा तो यहां पे मुझे पासफट देने का करेगा मैं फार एक्जमपल वान टू खरिणा प्र यहां पिस्ट 4 वाजन टैम वह कहता है की बाश्च वर दो टू तुम्हेंड तो मैं एगें देता हूं उसके बाद OK करता हों तो उसको सेव कर제 मैं उसको सेव करवा दूंगा ऐसelf करवाने के बाद आप देख रहे हैं इस पि.. जो मैंने यूजर फिंगर पे करवाया है, वो आपको फिंगर का साइनिक शो करवा रहा है कि ID No.5 यूज फिंगर पे एड है, 6 जो है वो फेस पे एड है, और 7 जो है वो पासफट पे एड है, यहां से हम बैक आते हैं, तो second option इसकी communication की है, communication में जैसे ही आप आते हैं, तो यहां भी वो इसकी TCP IP आपको दिखा रहा है, RS Q3 और RS 485 की options दे रहा है, और अगर आप इसके साथ को इविजिन डेडर लगाना चाहरे हैं, तो इसकी options आ रही है, यहां से आप इसकी LAN IP को जो है वो चेंज कर सकते हैं, इसका 192.168.1.201 आ रहा है, उसके साथ ही आप systems की options में आते हैं, तो systems में आपको जर्नल की options में जो है वो date format दे रहा है, उसके बाद date setting और time setting की option आ रही है, फिर उसके बाद display की options आ रही है, display के बाद fingerprint की options आ रही है, faces की आ रही है, इसमें आप इसकी performance को up-down कर सकते हैं, अपडेट में इसका firmware वगार आपने अगर अपडेट करना है तो आप अपडेट कर सकते हैं, फोर्ट पे आप देख रहे हैं options आ रही है data management की तो data management में आपने अगर को transaction डिलीट कर रही हैं तो